लारिसा, मैंने एक नए मरीज को रूम चार में भेज दिया है तुम्हारे लिए, होप काउंटी हॉस्पिटल की ईआर चार्ज नर्स, मैरी हैंस, ने आवाज़ दी। ठीक है, लारिसा ब्रॉकमैन ने अपने हालिया डिस्चार्ज का दस्तावेज़ पूरा किया और फिर कंप्यूटर से हट गई। आधी रात से काफ़ी देर हो चुकी थी, लेकिन यह मेमोरियल डे शुक्रवार की रात ईआर में अभी भी काफ़ी भीड़ भाड़ थी। या यूँ कहें कि यह शनिवार की सुबह थी। वह रूम चार की ओर बढ़ी, लेकिन जैसे ही उसने अपने मरीज़ का परिचित चेहरा देखा, वह अचानक दरवाजे पर ही रुक गई। एनी हिंकल, जो पचास साल की उम्र में दस साल अधिक बड़ी लग रही थीं, गद्देदार बिस्तर पर बैठी थीं और अपने दाहिने हाथ को अपने सीने से चिपकाए हुए थीं। नहीं, फिर से नहीं। उसके गले के पिछले हिस्से पर छोटे छोटे बाल खड़े हो गए। इस महीने में यह दूसरी बार था जब एनी यहाँ आई थी। पिछली बार वह एक काले नील, ब्लैक आई के साथ आई थी, जिसे उसने शपथ लेकर कहा था कि वह उसके पति कर्ट की मुट्ठी से नहीं हुआ था। इस बार उसकी क्या कहानी होगी? लारिसा ने एक गहरी सांस ली और धीरे धीरे छोड़ दी, फिर कमरे में प्रवेश किया। नमस्ते, एनी। हाय, एनी की नज़रें मुश्किल से उसकी ओर उठीं और फिर जल्दी से इधर उधर भटकने लगीं। तुमने अपने हाथ को क्या किया? लारिसा ने धीरे से पूछा, अपने स्वर को नरम रखते हुए, जैसे ही वह पास आई। उसे साफ़ साफ़ लगा कि यह महिला बिल्कुल कगार पर है और अगर उसे कोई दबाव में डालता तो वह तुरंत भाग जाती। मैं सामने के पोर्ट से गिर गई, तुम तो जानती हो, मैं कितनी क्लमसी हूँ। एनी ने उसकी नज़रों से मिलने से इनकार कर दिया और अपने हाथ को नीचे ही देखती रही, जैसे कि चोट खुद ही ठीक हो जाएगी अगर वह पर्याप्त ध्यान लगाए।